So hey guys welcome back to our YouTube channel. आज हम एक नया टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जो कि एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है आ, हमारे डिस्कशन टॉपिक का। अभी जो है ये सेकंड वीडियो है, इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं कि आपको जो है एडमिशन्स लेने के लिए आपको कौन सी कंट्रीज़ या फिर कौन सी universities आपको अच्छी रहने वाली है और आपको किस तरह से उसको सेलेक्ट करना है, आपको कौन सी कंट्रीज़ आपको सेलेक्ट करना है, कौन सी universities आपको सेलेक्ट करना है, इस पे आज हम देखने वाले हैं। तो चलिए बिना देरी करे शुरू किया जाए। फर्स्ट पॉइंट ये होता है कि आपको कौन सी कंट्रीज़ आपको सेलेक्ट करनी है। आप क्राइटेरिया में फिट बैठ गए, फिर बैठ गए आप क्राइटेरिया में, ठीक है। अब हमारा तय हो गया कि आप हमको अब्रॉड में एडमिशन्स लेना ही है, तो आप कंट्री आपको सेलेक्ट करनी है। पहले कंट्री सेलेक्ट करने में आपको बहुत ही सावधानी बरतनी है। कैसे? अभी बहुत सारे कंट्रीज़ होती है कि जिसका इंडिया से रिलेशन अच्छा होता है, उसी कंट्रीज़ में आप जाइएगा। बहुत सारे कंट्रीज़ का अच्छा रिलेशन नहीं होता है तो उस कंट्रीज़ में बिल्कुल ना जाए, क्योंकि आपको बहुत सारे प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ता है आगे। इसी वजह से आप जाइएगा तो जो भी अच्छी कंट्री में ही जाइएगा जिसका इंडिया से बहुत अच्छा उनका आपका फ़ायदा रहेगा इसमें, ठीक है। अब आप जाओगे कंट्रीज़ में तो आप पहले उस उधर का एनवायरनमेंट देखिए कि वहाँ पे कैसा एनवायरनमेंट है। अगर आपको थोड़ी तकलीफ़ होती है ठंडे मतलब कुछ ठंडा एनवायरनमेंट आपको तकलीफ़ होती है तो आप प्लीज़ उसे चूज़ मत कीजिएगा। आप कुछ दूसरे एनवायरनमेंट की कंट्रीज़ भी आप सेलेक्ट कर सकते हो कि जहाँ पे आपका जो है कि सेहत अच्छी रह सकती है, तो उस कंट्रीज़ को ही आप सेलेक्ट कीजिएगा फर्स्टली। उसके बाद वहाँ पे आ, कैसा एनवायरनमेंट है, वहाँ पे लोग कैसे हैं, वहाँ पे कौन सी लैंग्वेज बोली जाती है, आपको कौन सी लैंग्वेज आपको वहाँ पे अच्छी रहेगी, क्योंकि पता है कि आपको वहाँ पे लैंग्वेज का प्रॉब्लम भी आ सकता है, क्योंकि बहुत सारे कंट्रीज़ में अलग अलग लैंग्वेज होती है। इंग्लिश लैंग्वेज सभी पे वैलिड नहीं होती है। तो इसी वजह से आप जो भी सेलेक्ट करोगे ना तो अच्छी कंट्री सेलेक्ट करना जहाँ पे आपको लैंग्वेज प्रॉब्लम की दिक्कत ना हो। लैंग्वेज प्रॉब्लम इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि वहाँ पे जाने के बाद आप जो डॉक्टर बन रहे हो तो आपको छः साल आपको वहाँ पे इंग्लिश में तो पढ़ोगे ही, लेकिन अगर आपको वहाँ पे पेशेंट को ट्रीट करना होगा तो वहाँ पे उनकी लैंग्वेज में आपको ट्रीट करना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारे जो पेशेंट होते हैं कि उनको इंग्लिश नहीं समझ में आती, तो उनकी कंट्री की लैंग्वेज समझ में आती है, तो इस वजह से आपको उनकी लैंग्वेज में आपको जवाब देना पड़ेगा। तो इस वजह से आपको उनकी लैंग्वेज आना इम्पोर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट बात जो आती है कि वहाँ पे खाना पीना देखिएगा कि वहाँ पे खाना कैसा मिलता है, अच्छा मिलता है, कैसा मिलता है, वहाँ पे हमारे इंडिया जैसा ही खाना मिलता है क्या, आप ये पूरी सारी चीज़ें आप देख सकते हो कंट्री सेलेक्ट करने के लिए, ठीक है। अब नेक्स्ट बात आती है कि आपने कंट्री सेलेक्ट कर ली, अब आप university सेलेक्ट करोगे। university बहुत मायने रखती है आपके लिए। university में आपको छः साल पढ़ना है, तो छः साल पढ़ने के लिए आप बहुत रिसर्च कर सकते हो कि बहुत रिसर्च आपको करनी भी चाहिए university के लिए। अब आप रिसर्च करने के लिए आप अगर यूट्यूब का सहारा लेते हो, गूगल का सहारा लेते हो, तो आपको जो है ना कि बहुत सारे ऐसे एजेंट मिल जाएंगे वगैरह वगैरह, ऐसे एजेंट मिल जाते हैं कि जो आपको पर्टिकुलर दिशा में आपको ले जाते हैं और आपको बाद में फंसा देते हैं। तो इसी वजह से किसी पे भी आप भरोसा मत रखिएगा, खुद का डिसीजन लीजिएगा, ठीक है। तो इसी वजह से क्या है ना कि आप खुद का डिसीजन लीजिएगा, खुद रिसर्च कीजिएगा। गवर्नमेंट वेबसाइट से बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ की वेबसाइट होती है जहाँ पे आप जाइएगा, university के ऑफिशियल वेबसाइट पे आप जाइएगा बिल्कुल, ना कि किसी और वेबसाइट पे जाइएगा। university की वेबसाइट पे जाइए, वहाँ पे देखिए कि कैसा है सब, वहाँ पे पूरे एल्बम्स रहते हैं, वहाँ पे university कितनी बड़ी है, क्या है, वहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर भी उनका रहता है, तो आप सब चीज़ें वहाँ पे university के ऑफिशियल वेबसाइट पे देख सकते हो। तो ये चीज़ें अलग रहती है, ये आप देखने चाहिए। अब university सेलेक्ट करने के लिए फर्स्टली जो बात आती है कि आप फर्स्टली क्या करोगे कि देखोगे कि यहाँ वहाँ की university कौन सी अच्छी है, तो पर्टिकुलरली आपको M C I approve university ही देखनी है। M C I approve university देखने के लिए आपको एम सी आई की वेबसाइट पे जाना है, वहाँ पे पूरी यूनिवर्सिटीज़ की लिस्ट अवेलेबल होती है जो एम सी आई अप्रूव्ड है, तो उनमें से किसी university पे आप अप्लाई कीजिएगा, ना कि किसी और university के कि हमारा एजेंट कह रहा है कि ये university सेलेक्ट कर लो, ये वो university सेलेक्ट कर लो, लेकिन उसका कुछ फ़ायदा नहीं है अगर वो एम सी आई अप्रूव नहीं है तो, क्योंकि एम सी आई अगर अप्रूव नहीं है तो आपका वहाँ पे जाने का फ़ायदा कुछ नहीं रहेगा। आप इंडिया में आने के बाद इंडिया में प्रैक्टिस नहीं कर पाओगे, क्योंकि आपको एम सी आई एग्ज़ाम आपको देना पड़ेगा। एम सी आई एग्ज़ाम कंपलसरी रहता है इंडिया में प्रैक्टिस करने के लिए। इसी वजह से एम सी आई एग्ज़ाम को आपको पार करने के बाद ही आपको इंडिया में लाइसेंस मिलेगा। इसी वजह से एम सी आई अप्रूव्ड university में ही एडमिशन लीजिएगा, ना कि किसी एजेंट के द्वारा आप जाइए, किसी की ये इसने बता दी university अच्छी है तो इसमें जाइए, बिल्कुल नहीं। आपको एम सी आई की वेबसाइट पे एम सी आई अप्रूव्ड यूनिवर्सिटीज़ में ही जाना है। इसके अलावा अभी यूनिवर्सिटीज़ आपने देख ली तो देखने के बाद उसका M C I passing ratio भी देख लीजिएगा। M C I passing ratio भी वहाँ पे अवेलेबल होता है। अगर आपको वहाँ पे नहीं मिलता है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, आप नीचे से भी पी डी एफ डाउनलोड करके देख सकते हो। तो M C I approved university की एम सी आई रेशियो जो है, अच्छा जो रेशियो होता है वो आपको मिल जाएगा। तो उसके हिसाब से आप university सेलेक्ट कीजिएगा कि ये university में पढ़ाई अच्छी होती है, यानी कि उसका एम सी पासिंग रेशो बहुत अच्छा है, यानी कि पढ़ाई भी अच्छी होती है, तो उस यूनिवर्सिटीज़ में ही आप एडमिशन लीजिएगा। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। उसके अलावा आपको एजेंट बोलता है कि ये university अच्छी है, आप इसमें एडमिशन लीजिएगा, ये छः साल पूरे आपको इंग्लिश में पढ़ाएंगी, ये आपको बिल्कुल आपको उसकी लैंग्वेज में नहीं पढ़ाएंगे, आपको सभी जो है टीचर सभी इंग्लिश पढ़ाएंगे, ये पढ़ाएंगे, वो पढ़ाएंगे। ऐसा बहुत बार एजेंट झूठ बोलते हैं। आपको ध्यान में रखना है कि आपको खुद देखना है कि वो यूनिवर्सिटीज़ छः साल में पूरी इंग्लिश में पढ़ाती है, क्योंकि बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ है बहुत सारे कंट्रीज़ में कि जो तीन साल आपको इंग्लिश में पढ़ाएंगे, लेकिन तीन साल बाद में वो अपनी लैंग्वेज में पढ़ाना स्टार्ट कर देंगे और लास्ट में एग्ज़ाम भी आपको उनकी लैंग्वेज में ही देना पड़ेगा। तो ऐसी यूनिवर्सिटीज़ भी है। इसी वजह से आपको ध्यान में रखना है कि आपको ऐसी university देखने की जो छः साल आपको फुल इंग्लिश में पढ़ा है। तो ये university देखने के लिए आप जो university सेलेक्ट कर रहे हो उस university में कोई ना कोई रिश्तेदार आपका होगा या फिर कोई ना कोई आपका जो है कि दोस्त वगैरह जो उस यूनिवर्सिटीज़ में होगा, तो उनसे कांटेक्ट कीजिए, कांटेक्ट कीजिए और उनसे बोलिए कि हाँ university छः साल इंग्लिश में ही पढ़ाती है, क्योंकि ये बेहतर होता है कि जो वहाँ पे पढ़ रहा है, जो वहाँ पे रह रहा है, उनसे अगर आप बात करते हो ना तो वो आपको अच्छी तरह से वो आपको समझाता है कि हाँ यहाँ पे ये एनवायरनमेंट है, यहाँ पे स्टूडेंट्स का ऐसा एनवायरनमेंट है, यहाँ पे टीचर्स वगैरह का ये ये मामला है, यहाँ पे ऐसे पढ़ाया जाता है, वैसे पढ़ाया जाता है। तो बहुत सारे कंट्रीज़ का अलग अलग पढ़ाना होता है। इसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे कि कैसे पढ़ाना होता है, कैसे पढ़ना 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 पड़ता है आपको फॉरेन कंट्रीज़ में, ये भी हम डिस्कस करेंगे। तो इसी वजह से क्या होता है ना कि आपको अलग अलग तरह के आपको रिव्यू आएंगे, तो उस रिव्यू पे आप सेलेक्ट कीजिएगा कि हाँ ये university अच्छी है या नहीं है, यहाँ पे आपका एडमिशन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। एजेंट पे बिल्कुल भरोसा मत कीजिएगा। तो ये सारी चीज़ें जो है ये आपको फ़ायदेमंद रहेंगी यूनिवर्सिटीज़ या फिर कंट्री सेलेक्ट करने के लिए। इसके बाद जो मेन चीज़ें आती है कि आपने सभी कर लिया, सेलेक्ट कर ली कंट्री university सेलेक्ट कर लिया, आपको आप एडमिशन्स लेना है। तो एडमिशन्स लेने के लिए आप यहाँ पा यहाँ वहाँ वहाँ पर आप खिलाओगे, वहाँ पे एजेंट को कॉल कर, यहाँ पे एक एजेंट है, मेरे दोस्त ने यहाँ से एडमिशन्स लिया तो मैं यहाँ से एडमिशन्स कराऊँगा, वहाँ से एडमिशन्स कराऊँगा। तो ऐसे बहुत सारे आपको एजेंट्स मिल जाएंगे जहाँ पे आप एडमिशन्स करवा सकते हो, जिनके थ्रू आप एडमिशन्स कराओगे। तो ये चीज़ें होती है। उसके बाद क्या होता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स जो होते हैं ये एडमिशन्स करवाने के चक्कर में फंस जाते हैं, उनका पैसा यहाँ पे ले लिया जाता है इंडिया में, लेकिन वहाँ पे ट्रांसफ़र नहीं होता है, क्योंकि आपको मेन पैसा वहाँ पे भेजवा भिजवाना है, इंडिया में आपको पैसा एक भी किसी को नहीं देना है। तो ये चीज़ें बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ ये देखने को मिलती है कि मेरे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स के रिव्यू भी पड़े हैं कि जिन्होंने कहा है कि हम हमारा पूरा पैसा इंडिया में लिया लिया गया और वहाँ पे कुछ भी नहीं, वहाँ पे university को भेजा गया। तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स आए एजेंट के साथ। आपको किस तरह से एडमिशन्स लेनी है ये भी आपको पता नहीं होता है। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स की ये मेन प्रॉब्लम होती है, ये जो डाउट है। तो ये डाउट हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पे मेन डाउट हम डिस्कस करेंगे। कुछ मेरे साथ स्टूडेंट्स रहेंगे कनेक्टेड कि जो आपको दिखाएंगे कि वहाँ पे एजेंट ने, यहाँ पे इंडिया में एजेंट ने कैसे धोखा किया है उनके साथ, ये भी हम आपको दिखाएंगे। तो चलिए, वो वीडियो आपको इंपॉर्टेंट है जो आपको देखना है। ये वीडियो भी आपको इंपॉर्टेंट था कि आपको कौन सी university और कॉलेज आपको सेलेक्ट करना है। तो इस तरह से आपका हमारा पूरा डाउट सेशन चला। सेकंड वीडियो में, थर्ड वीडियो में हम देखेंगे कि क्या क्या frauds होते हैं, आपको कैसी प्रोसीजर आपको करनी चाहिए, अब्रॉड एडमिशन में कौन सी लीगल प्रोसीजर होती है, इसके बारे में हम थर्ड वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।